राइट, क्लिक बेट बिल्कुल नहीं है, क्योंकि आ, तीन करोड़ जो खोए हैं that is not important. Important is कैसे खोए हैं और क्यों खोए हैं। सो, अभी रिसेंट में ही एक प्रोडक्ट लॉन्च हुआ जिसका प्राइस आया अट्ठारह हजार रुपए प्लस जीएसटी, उसमें पीएलसी ऊपर नीचे लगा के देखोगे तो बीस एक हजार रुपए के आसपास जेब पे पड़ेगा। तो एक्सपेक्टेशन जितनी भी रियल एस्टेट मार्केट के ब्रोकर्स हैं या जितनी भी कम्युनिटी है, सबकी एक्सपेक्टेशन थी पंद्रह हजार रुपए से सोलह हजार। हाँ, अब आप लोग बोलोगे सारे के सारे कि ये जस्टिफाइड है, डीएलएफ बहुत अच्छा काम करता है, ये प्रॉपर्टी बढ़ेगी, इट इज़ वेरी गुड, जो कि बनता भी है, ठीक है। जो बोलो भाई सबका पेट जुड़ा है, आपको काम करना चाहिए, बट एक्सपेक्टेशन मार्केट की सबकी यही थी कि पाँच करोड़ रुपए के आसपास का टिकट साइज होना चाहिए, क्योंकि उस एरिया के अंदर प्राइस जो कि अच्छा, अच्छे नामी गिनामी बिल्डर का जो कि टॉप लेवल पे ऑपरेट कर रहा है वो तेरह हजार रुपए के आसपास है। और एक्सपेक्टेशन ये थी कि डीएलएफ है पंद्रह बीस परसेंट ऊपर ले आएगा, तो ये था कि सोलह हजार रुपये से ऊपर किसी भी कीमत पे नहीं जाएगा प्राइस। तो आ, एक मुझे प्राइस ज़्यादा लगा तो वो मुझे लगा तो आ, कोई बात नहीं है, वो उसके हर्जाना भी मैं ही भुगतूंगा। So we had somewhere close to twenty nine bookings that were submitted in DLF, और uh, हमारे सबसे यही बात हुई थी कि एक्सपेक्टेशन हमारी पंद्रह सोलह के आसपास है, अगर ज़्यादा होगी so we would not go ahead with the bookings. तो हमारा टेक सिंपल था, मुझे लग रहा था अंदेशा, मैंने एक वीडियो भी पहले बनाई थी कि प्राइसिंग ऊपर जाएगी और हमने बोला था कि इन्वेस्टर्स आउट हो जाएं, और मुझे लगता है इन्वेस्टर्स के लिए इस टाइम गेम uh, कुछ भी नहीं है, राइट। तो मोटा बुनियादी बात ये रहती है कि जब प्राइस इतना ऊपर लॉन्च हो जाता है, is it right time to buy for you guys into this property? क्योंकि अगर हम देखें कि अगर ये प्रॉपर्टी पाँच साल के अंदर दो गुना भी हो जाती है, सो लेट्स से कि अगर ये बीस हजार रुपये का रेट अगले पाँच साल में चालीस हजार रुपये का हो भी जाता है, विच इज़ वेरी अनलाइकली। और भगवान की दया से ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि you know bank loans वगैरह लेते हैं, तो it is highly impossible for you to make money out of this deal, क्योंकि आई थिंक अगले पाँच साल तक कॉन्टिन्यूसली वहां पे डेवलपमेंट होगी और मुझे नहीं लगता उस एरिया के अंदर आगे प्राइस इतना बढ़ेगा, हाँ, कि आपका नौ परसेंट के आसपास हम अगर चार्जेस बैंक के भी लगाएं, so I do not feel एक दो परसेंट पाँच छः परसेंट की आपकी रजिस्ट्री वजिस्ट्री भी जाएगी। So there is nothing as such, nothing for anybody to make money out of. हाँ, डीएलएफ की बहुत बड़ी एक फैन फॉलोइंग रही है और uh, इन्होंने जो गेम खेली है काफ़ी टाइम से प्लान्ड थी कि uh, सौ करोड़ रुपए का अपार्टमेंट आपने देखा होगा कि पब्लिसाइज किया गया था आज से छः महीना पहले। सारे I think 200 से ऊपर आपको वीडियोस मिल जाएंगी रियल एस्टेट की, इन्फ्लुएंसर्स की, कि जो बता रहे हैं कि सौ करोड़ रुपए। तो ये एक स्ट्रैटेजी थी एक प्रोडक्ट को पिच करने के लिए, लेकिन आप लोगों को ये नहीं पता कि वो सौ करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी जो कि स्टार्टअप फाउंडर्स ने ली थी उनको फ्री की पड़ी है। Yes, it would be like shocking for you to understand कि ये अच्छा फ्री की कैसे प्रॉपर्टी पड़ी। सो नॉर्मली जब स्टार्टअप कंपनी की वैल्यूएशंस काफ़ी बढ़ जाती हैं और फाउंडर्स को एग्जिट लेनी होती है तो उनको एक कैपिटल गेन टैक्स मिलता है। तो या तो वो सौ करोड़ सरकार को दे दें या फिर वो सौ करोड़ रुपए का अपना टैक्स वेव ऑफ कर लें। बट I think जो मेरी ऑडियंस है वो हम जो जैसे रिटेल इन्वेस्टर्स हैं, बहुत ही हम you know इतना हमारा एक्सपोजर नहीं होता है फाइनेंशियल लिटरेसी की तरफ। बट ये गिमिक जो चल रहा था और प्राइसिंग को ऊपर लेके जाना था, I do not feel कि you know the property is going to appreciate for a long run. So मैं ये वीडियो सिर्फ अपने व्यूअर्स के लिए मंगा रहा हूँ। This is my point of view, I am not a like कि मेरे को मेरे बोलने से मार्केट में कुछ फर्क पड़ रहा है। ऑफ कोर्स क्रिटिसिज्म आते हैं और that is more than welcome, आप लोग बोलें जो आपको बोलना है। But this was a straight gimmick जो कि पिछले सैकड़ों यूट्यूबर्स ने आपको बताया और ऑफ कोर्स जितने भी मार्केट के अंदर लोग प्रमोट कर रहे हैं, I think अभी तेजी की मार्केट है तो अभी पाँच हज़ार की जगह पाँच लाख या दो लाख ब्रोकर्स हो चुके हैं। सबको एक दो प्रॉपर्टी सेल करके अपने सालों का खर्चा चलाना है। जहाँ पे हम ये भूल जाते हैं कि you know there are people who are very emotionally attached to real estate market और वो लोग uh, अगर उनके पास सात करोड़ रुपए का एक प्रोडक्ट सामने आ गया तो उनके पास तीन करोड़, वो शायद चार करोड़ लोन लेके लेंगे, which is not a good you know financial advice कि मैं आपको बोलूं कि ले लो और यहाँ पे you would face money. हाँ, बाय करने का टाइम ये होगा कि अगर वो डिलीवरी के आसपास दिखती है तो आपको पता लग जाएगा कि you know it is a luxurious property और मार्केट उसको अप्रिशिएट करेगी, right. But as clearly said, क्योंकि अब जिसने लेना है वो ले चुका है एंड uh, जिसने नहीं लेना है वो अपना uh, नहीं लेगा। सो, इस साइकिल की बात करें तो uh, it is a time uh, to sell, it is not the time to buy. You know why I said it कि मार्केट के अंदर फेज चलते हैं जहां पे बिल्डर एक कॉन्टिन्यूसली एक्वायरमेंट करता है uh, लोगों से, बाय uh, करता है, बाय करता है। And why do you think everybody is now coming out and telling कि भैया वी आर लॉन्चिंग लॉन्चिंग। अभी अगले मेरे को लगता है पांच में they are back to back launches one after another, हर दस पंद्रह दिन के बाद लॉन्च है एंड उसके अंदर few players would do it.
uh, with the you know the set mindset जो कि उनको लगता है राइटली प्राइस, जिनकी ब्रांड वैल्यू शायद डीएलएफ से इतनी ज़्यादा बड़ी नहीं होगी। और, uh, फ्यू प्लेयर्स अगेन जो डीएलएफ के करके भी हैं, they are also coming at the right price. These builders are, uh, present you know in, uh, more than 30-40, uh, uh, nations. They are also taking the right approach. But I think DLF ने जो, uh, यहाँ पे, uh, प्रपोज करा है, इट इज अगेन, uh, जैसे कि मैं बता रहा था, रहा था पहले, it is for the richy rich. And I think, uh, it's not, uh, the, uh, the price कि 7 करोड़ रुपया कोई बड़ा अमाउंट है, but the value it is bringing right now in the market, it is, I don't feel it physical, uh, feasible. तो, uh, बहुत सारे स्टेट्स के अंदर, सिटीज़ के अंदर वी हैव ऑलरेडी सीन कि real estate market is trying to slow down, और स्लो डाउन अच्छा है। अच्छा किसके लिए है? कस्टमर के लिए भी अच्छा है और बिल्डर के लिए भी अच्छा है। बिल्डर के लिए क्यों अच्छा है? क्योंकि बिल्डर इस स्टेज के अंदर जमीन बाय करता है। भी ग्लोबल सिटी के अंदर ऑक्शन हुई थी, 1000 एकड़ जो कि, अ, सरकारी जमीन ली जा सकती थी बिल्डर्स के द्वारा। You do you know how many builders bought और ऑक्शन के अंदर लगाए? None, none of the big players bought anything in global city जो कि गुड़गांव के अंदर एक्टिविटी मतलब एक्टिव है इस टाइम पे। अब ये आपको लगेगा कि you know it is news की जो कि अभी ऑफिशियली आउट नहीं है, but let's see, let's see कौन कौन बाय करता है। According to my sources, none of the big players are buying because they understand it is not the right time to buy. अगर उनको लगता बाय करने के लिए सही टाइम है, so these players would have bought the best auction लगती, सारे ले लेते। अब ग्लोबल सिटी के अंदर डबल की एफ आई आर है, right? That means it is जो हमारी हाइट है यहाँ पे बिल्डिंग्स की, ग्लोबल सिटी में हम उसको 2 गुना तक और ऊपर लेके जा सकते हैं, and it will would be much more organised and you know it is way better infrastructure जो कि अभी हम गुड़गांव में देख रहे हैं। अब ये बिल्डर्स कब बाय करेंगे? They are waiting for the slow down, so we should also wait for the slow down because these people are smart. They want to sell you the product right now because it's the sellers market. अभी पूरा पूरा हर कोई निचोड़ने पे लगा हुआ है। So what do you guys got to do? You got to pick the builders very very carefully और उसके ऊपर डिसीजन लेना है। और उसके लिए आपको क्या करना है, if you think that you know, uh, you still want to buy the product जो कि it's reasonably priced, what you got to do is type hashtag money and send it to the number that is on the screen.
और उसके साथ अमाउंट आप लिख सकते हो कि what amount you want to invest, and you know just get into that group. There are a lot of groups in the description. Description के अंदर you will find एक brokers की community है जहां पे you guys who are into this industry and who want to understand the industry more, you can join those groups. Uh, top launches के हैं uh, जो कि आने वाले हैं, you can join those groups. You're most welcome to do that. हाँ, resale के अंदर anywhere in Gurgaon you need assistance, you can join the group, you can directly message it, but message के अंदर there's a consultancy fees of 11,000. Yes, 11,000 brokers would be working for free for you. If you want unbiased advice, you got to pay the price, right? So this was Ashish Gutt. I'm going to see you next time, and love you all. God bless you all.